आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल Gk Classes 1972 और इस वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आया हूं assistant professor guest faculty vacancy. अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। ये आप देखिए, Sanchi university of Buddhist Indic studies यानी सांची बुद्ध भारतीय ज्ञान अध्ययन विश्वविद्यालय एमपी के द्वारा ये जो है नोटिस जारी किया है। ये आप देख सकते हैं, notice for engagement of guest faculties यानी अतिथि संकायों की नियुक्ति हेतु सूचना। तो इसमें यूनिवर्सिटी ने ये कहा है कि विभिन्न विषयों में अतिथि संकायों की नियुक्ति के लिए नीचे दिए गए कार्यक्रम के अनुसार कुलपति सांची बुद्ध इंडिक अध्ययन विश्वविद्यालय सांची जिला रायसेन मध्य प्रदेश के कार्यालय में आयोजित किया जाएगा। तो यूनिवर्सिटी के द्वारा अलग-अलग विषयों के अंदर ASSITANT PROFESSOR GUEST FACULTY का मनोनयन करने के लिए ये जो है विज्ञापन जारी किया है। तो इसमें वॉक इन इंटरव्यू के जरिए अभ्यर्थियों का डायरेक्ट जो है वो सिलेक्शन किया जाएगा। तो इसमें देख सकते हैं यूनिवर्सिटी ने वॉक इन इंटरव्यू का जो शेड्यूल है वो जारी किया है। आपके सामने ये है डेट एंड टाइम और इधर है सब्जेक्ट। तो इसमें 3 अप्रैल 2024 को 11 बजे से जो है कौन-कौन से सब्जेक्ट्स का वॉक इन इंटरव्यू आयोजित किया जाएगा। इसमें है alternative education and holistic development यानी वैकल्पिक शिक्षा और समग्र विकास। इसके बाद में देख सकते हैं इंग्लिश, ठीक है। इसके बाद में बुद्धिस्ट फिलोसफी यानी बौद्ध दर्शन। इसके बाद में है वैदिक स्टडीज यानी वैदिक अध्ययन। तो ये जो सब्जेक्ट हैं इन सब्जेक्ट्स का वॉक इन इंटरव्यू जो है वो यूनिवर्सिटी के अंदर ये जो कैंपस बताया है कुलपति सांची बुद्ध इंडिक अध्ययन विश्वविद्यालय यहाँ पर आयोजित किया जाएगा 3 अप्रैल को प्रातः 11 बजे से। फिर 4 अप्रैल को प्रातः 11 बजे से जो है ये जो सब्जेक्ट है इंडियन फिलोसफी, ठीक है, भारतीय दर्शन। इसके बाद में इंडियन पेंटिंग यानी भारतीय चित्रकला। इसके बाद में योग एंड हिंदी। इन विषयों का वॉक इन इंटरव्यू जो है वो 4 अप्रैल 2024 को प्रातः 11 बजे से आयोजित किया जाएगा। तो यूजीसी के अकॉर्डिंग जो निर्धारित योग्यताएं हैं वो रखने वाले जो अभ्यर्थी हैं वो यहाँ पर डायरेक्ट वॉक इन इंटरव्यू के अंदर शामिल हो सकते हैं। आपको पहले से न कोई ऑनलाइन अप्लाई करना है न कोई ऑफलाइन अप्लाई करना है, ठीक है। आपको डायरेक्ट वॉक इन इंटरव्यू के अंदर भाग लेना है। तो इसमें आप जिस विषय में अप्लाई करने जा रहे हैं उस विषय में या उससे संबंधित विषय के अंदर पिचपन प्रतिशत मार्क्स के साथ में आपके पास में पीजी की डिग्री होनी चाहिए, मास्टर डिग्री होनी चाहिए। और इसके अलावा जो यूजीसी या सीएसआईआर के द्वारा राष्ट्रीय पात्रता परीक्षा आयोजित की जाती है नेट, वो आप क्वालिफाइड होने चाहिए। या फिर स्टेट जो पात्रता परीक्षा होती है, यानी मध्य प्रदेश के अंदर जो स्टेट पात्रता उत्तीर्ण अभ्यर्थी है वो सेट या स्लेट बेस पर जो है अप्लाई कर सकते हैं। अदर स्टेट के अभ्यर्थी अगर अप्लाई कर रहे हैं तो वो सेट या स्लेट बेस पर अप्लाई नहीं कर सकते, वो नेट या पीएचडी बेस पर अप्लाई कर सकते हैं। तो आप संबंधित विषय में अगर पीएचडी जो है क्वालिफाइड है तो, तो भी आप जो इसमें अप्लाई कर सकते हैं, नेट क्वालिफाइड है तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं। बाकी मध्य प्रदेश स्टेट के जो मूल निवासी हैं वो अभ्यर्थी सेट या स्लेट बेस पर भी जो है अप्लाई कर सकते हैं। तो आपको डायरेक्ट वॉक इन इंटरव्यू के अंदर शामिल होना है। इसके लिए आपको क्या करना है कि अपना जो सीवी है, ठीक है, अपने सीवी के साथ में अपने सारे जो मूल ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स हैं, मार्कशीट वगैरह हैं, प्रमाण पत्र वगैरह हैं, वो सारे जो ओरिजिनल है वो साथ में लेने हैं। प्लस उन सभी की सेल्फ अटेस्टेड जो फोटोकॉपी है उसका एक सेट आपको साथ में लेना है और लेकर के आपको निर्धारित तिथि को निर्धारित समय पर यूनिवर्सिटी के अंदर जो है उपस्थित होना है। इसमें डायरेक्ट वॉक इन इंटरव्यू के जरिए आपका सिलेक्शन होगा, इसमें अन्य किसी प्रकार का आपको आवेदन नहीं करना है, ठीक है। तो इसके अंदर यूनिवर्सिटी ने ये कहा है कि वॉक इन इंटरव्यू के अंदर भाग लेने के लिए आपको किसी भी प्रकार का टीए या डीए जो है वो प्रदान नहीं किया जाएगा, ठीक है। तो दोस्तों इसके साथ साथ यूजीसी की एक अपडेट भी आपके लिए लेकर आया हूं, आप अपनी स्क्रीन पे देखिए। यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन यानी यूजीसी ने घोषणा की है कि 2024-25 सेशन से पीएचडी एडमिशन के लिए नेशनल एलिजिबिलिटी टेस्ट यानी नेट के स्कोर स्वीकार किए जाएंगे। अभी पीएचडी कोर्सेज में दाखिले के लिए यूनिवर्सिटीज अलग-अलग एडमिशन टेस्ट आयोजित करते हैं। ऐसे में नई व्यवस्था से अब पीएचडी कैंडिडेट्स को एडमिशन के लिए एक से ज़्यादा एग्जाम्स नहीं देने पड़ेंगे। यानी जो यूजीसी के द्वारा नेट आयोजित कराई जाती है उस नेट के अंदर ही तीन कैटेगरी बना दी गई है, तो उसमें स्कोर कार्ड के बेस पर ही यूनिवर्सिटीज़ के अंदर अब जो है पीएचडी के अंदर भी एडमिशन जो है वो अभ्यर्थी ले सकेंगे। इस अपडेट को विस्तार से जानने के लिए देखिए हमारा यूट्यूब चैनल शेखावाटी लेक्चर। वहां पर मैंने सवेरे ही वीडियो अपलोड करके विस्तार से इस न्यूज़ के बारे में आपको जानकारी प्रदान की है। तो कोई भी अभ्यर्थी जो इच्छुक है, आवेदन करना चाहता है, ठीक है, तो वो यहाँ पर वॉक इन इंटरव्यू के अंदर शामिल हो सकता है, ठीक है। तो ये थी आपके लिए assistant professor guest faculty vacancy से जुड़ी हुई अपडेट। इसी प्रकार की अपडेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। हमारा वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत-बहुत धन्यवाद।